National Herald Money Laundering मामले में आज Congress अध्यक सोनिया गांधी प्रवरतर निरिशाले में पेश होंगी सोनिया गांधी की पेशी को लेकर इस बीच बड़ी ख़बर ये है कि Congress ने संसर्ट के दोनों सदनों में सगंतर स्ताप का नोटिस दिया है Congress ने विपक्षी नेताओं के खलाफ राजनेतिक बदले की भावना की कारवाई पर बहस की मांग की है सोनिया की E.D. में पेशी से नाराज है Congress और कल की संसर्ट से सड़क्तर विरोध प्रदर्शन की योजना बनाई जा चुकी है सोनिया गांधी जब E.D. में पेश होंगी तो Congress के संसर्ट, विधाया, खुक्षी मंत्री और बड़े नेता Congress वो ख्याले से E.D. रफ्तर के लिए कूछ करेंगे कुमार कुनाल मेरे सयोगी जुड़ गए हैं तमाम जानकारी के साथ कुनाल देखे पिछली बार एक ज्यापक तरीके से प्रदर्शन किया गया था जाहे तोर पर इससे सबक लेते हुए आज सुरक्षा और सक्त रहेगी और मामला आप तो अध्यक्ष का है इसको लेकर कॉंग्रेस की और बड़ी तयारी है कली प्लानिंग कर ली गई थी पिछली बार से जो हमें अंतर दिखाई पड़ रहा है वो ये था कि पिछली बार लगबग अपनी रणनीती कॉंग्रेस ने जाहिर कर दीती कि किस तरीके से वो कूच करेंगे कहा करेंगे इसमर थोड़ा अंडर कवर रखा गया है हलाकि जो कारे करता है वो अभी दफ्तर के अंदर पहुंचे हुए है आप देखते हैं कि किस तरीके से लगातार नारेवाजी चल रही है यहाँ पर कॉंग्रेस के जंडे बैनर के तले क्या कोछ इन लोगों का कहना है आप लोगों का क्या कहना है क्यों इस तरीके से जो आपकी नारे बाजी है आगे भी क्या आप जाएंगे एडी तक जाएंगे क्या आपकी प्लानिंग है देखिए अभी तो ये जो नारे बाजी है हम कारी करता कर रहा हैं पूरे देश के अंदर जगा जगा हर राज्यों में इस तरीके की जो हमारे लीडर सुनिया गांदी जी को E.D. के माधियम से तंग करा जा रहा है ये लडाई संसत से लेके संसत से लेके संसत तक चलेगी संसत में क्या कुछ रनीती होगी सड़क पर क्या कुछ रनीती होगी सड़क पर लडाई किस तरीके से जारी रखी जाएगी 11 बजे जब सोनिया गांदी E.D. दफ्तर का रुख करेंगी तो साथ में कौन-कौन जाएगा क्या पिछली बार जिस तरीके से सड़क पर एक पूर मार्च कर सकती हैं तो ये भी एक इसमें हमें देखना पड़ेगा लेकिन जो एक बड़ा अंतर है किसी संख्या में ये कार करता जुटे हुए हैं जाय तोर पर इमाना जा रहा है कॉंग्रिसी सांसत भी जुटेंगे ये सभी दफ्तर पहुंचेंगे या फिर सोनिया गांदी क एक तो ये गर के बाहर मौजूद रहेंगे क्या पता चल रहा है हुए है देके बहुत आरेकर उरी दूर पर दिखाएंगे जो सेवा बंके चाहरे करता है वो भी तक्षा हो रहे हैं यह यह तो स्पेर हैं जो और हम लग करूरते के ना जुटना शुरूज है अब दस बजे परेस कॉन्वेंस आ यहां पर हीड़कौटर के अंदर ॉटकाई पढ रहा है अब 10 बजए के प्रेस का इंद जार है क्योंकि तमाम जो मुख्य मंत्री हैं कॉंग्रेसी श्टेट के चाहे 36 गर के हो या फ़िर राजस्थान के मुख्य मंत्री हो वो यहाँ पर भी आएंगे अशोग गलोथ खुद प्रेस कांश को तमबदित करेंगे तो क्या कारेकरताओं को इस बार शायद ज्यादा आगे आने के लिए नहीं कहा गया है मुम्किन है कि कुछ देर में जो बड़े नेता हैं जो पार्टी के वरिष्ट नेता है वो इकठा होंगे वो एक तरीके से जो राश्ट्री अध्यक्षा है उनके साथ अपनी solidarity दिखाएंगे वो दिखाएंगे कि हम एक जो टै और किस तरीके से Congress ये जो ED की जो पूछताच है उसको सीधे सीधे कह रही है कि ये कहीं न कहीं पार्टी के वरिष्ट नेताओं को घेरने की तयारी है वो उस सरकार के द्वारा जो की कई सारे मुद्वों पर घेरी हुई है तो ये उसको एक तरीके से और मजबूती के साथ लड़ने के लिए बड़े नेता निकल करके आएंगे तो दोहरी रनीती एक यहाँ पर सड़कों पर दूसरा संसत के अंदर संसत के अंदर भी जो स्थागन प्रस्ताव दिया गया है तो ये तमाम चीजों को देख करके कॉंग्रेस की जो पूरी रनीती क्या होगी उसका खुलासा दस बजे अशो कहलोत की प्रेस कॉंफरेंस में लेकिन महत्पून यही कि सोनिया गांधी क्या पैदल जाएंगी क्या मार्च करते हुए जाएंगी जाएंगी तो क्या उनके साथ राहूल गांधी होंगे प्यंका गांधी होंगे